प्रस्ताव जो पास हो चुका है, स्पीकर के खिलाब विश्वास प्रस्ताव के पास होने के साथ संख्या आपके टीवी स्क्रीन पर भी इस वक्त आपको नजर आ रही कि जो है वो पक्ष में पढ़ते हैं जबकि विपक्ष में 112 वोट पढ़े हैं और ऐसे में यह विश्वास प्रस्ताओ पास किया जाता है जिसका जिक्रुपाध्यक्ष महोरे के तरफ से भी किया गया यह जोड आकडो का खेल जिसके जरीए सत्ता जो है वो चलती है और इस वक्त विधान सभा में कानून सम्मत वही प्रक्रिया का निर्वन किया जाए जाए मानिये सदस्कन और बतमान मंति परसद्वारा लाएगे विश्वास परस्ताओ पर विमर्स होगा मानिये मुक्वंत्री जी मानिये उपाद्यक्ष महोदे मैं प्रस्ताओ करता हूँ कि यह सभा वर्तवान राज्य मंत्री पर्शद के मंत्री पर्शद में विश्वास व्यक्त करती है यही मेरा यही प्रस्ताओ है कि इस पर यह सभा नहीं आ रहा है उपाद्यक्ष महोदे मैं प्रस्ताओ करता हूँ कि यह सभा वर्तमान मंत्री पर्शद में विश्वास व्यक्त करती है माईय सभाद्यक्ष महोदे श्री पर्शाद यादव आप नपक्ष रखते हैं हम इस नई सरकार के विरोध में खड़े हैं और सबसे पहले हम माने मुक्ष बंत्री जी को धन्यवाद देना चाहते हैं कि लगतार नौ बार उन्होंने शपत लेकर के इतिहास रचने का काम थे और नौ बार तो लिया ही मौदे लेकिन एक ही टर्म में तीन तीन बार लिया ऐसा अधुन नजारा हम लोगों नहीं देखा हमान ये दोनों सवराग चौदरी जी डिप्टी सियम बने बड़ी खुशी है कि ये डिप्टी सियम बने इनका ब्यान हमने देखा कि भाजपा जो है इनकी माँ भाजपा पाटी जो है माँ लेकिन हम तो कहना चाहते है आर्जेदीन आपकी माँ हुई है औरिजिनल तो आप तो पहले हमारे दल में ही थे अच्छा चलिए ठीक चलिए कोई बात ने आप आश्विकार कीजिए लेकि जनता तो इस बात को जानती है हमें खुशी है कि साथ वे दो दो डिप्टी सियम बने और विजेश सिराथ जी डिप्टी सियम बने स्पीकर पत्पे भी रह लिए नेता विरोधी दल भी रह लिए और दिप्टी सियम भी रह लिए इन्होंने भी तिहास रच दिया एक टम में तीन-तीन पत इन्होंने भी पा लिए तो यह आप सोचे थे कि नहीं भी जबाव अरे आपके दिमाग में आया था कि आप एक टम में एक टरम में सिकर भी दिप्टी सियम भी और नेता विरोधी दल भी आप बन गए तो इसके लिए आप तीनों लोगों को विशेश तोर पे हम बढ़ाई देना चाहते हैं माने मुख्यमंत्री जी हमारे लिए आदरनियत थे हैं और हमेशा रहेंगे हम इनकी इज़त हमेशा करते आए हैं और करते रहेंगे और हम तो कई बार इनके नेत्युत में काम करने का मौका मिला और हम लोगों ने काम किया मिल करके इसमें कोई दो रहें नहीं आगे हम सारी बात को भी अब अपने आप लोगों के समख जो है रखने का काम करेंगे अब कई बार मानने मुख्वंती जी जो है इस बात को बोलते रहे हैं कि तुम मेरा बेटा जैसा हो कई बार बोलते हैं और हम भी अपना मानते हैं अपने गाजिन मानते हैं और आप लोग भगवान राम की चर्चा करते हैं। हम आप सब के मन में तो राम हैं। लेकिन एक बार समझना पड़ेगा। हम तो नितीज जी को एक दश्रत जो पिता हैं उनके रूप में ऐसा गाजिन मानते हैं। कि भाई कई बार जो है इन्होंने कई बार आप लोगों के सामने भी बुलंग आप तो यही करेगा, यही आगे बढ़ेगा। तो चलिए नौजवाने लोग न आगे बढ़ेगा, आगे काम करेगा। कि कंई बार मजबूरिया रही होंगी इनकी, जैसे दश्रत की मजबूरी थी राज़ाद श्रत की, कि राम को भणवास भे़ दिया गया। लेकिन उस बात को हम मानते हैं कि हम बनवास नहीं आए हैं बलकि हमको इन्हों ने भेजा है जनता के बीच उनके सुख और दुख के भागिदार बने के पहले बार ही अपने से दूर किये वो भी क्या मजबूरिया रही हमको नहीं पता ना आपको पता किसी को नहीं पता क्या मजबूरिया रही लेकिन इन्होंने पहली बार जब दूर किया तो एक ही बात निकल के आया क्या बात निकल के आया कि आप जो है explain कर दीजे आपके उपर जो है मुकदमा है case है जब दुबारा जब इनोंने अपनाने का काम किया तो इनोंने कहा कि इसाब बीजेपी वाला सब पसाने का काम करता है एडी और सीवी आई लगा देने का काम करता है देज़े हम आपको इज़द देते हैं और आगे भी देते रहेंगे लेकिन ही बात समझना पड़ेगा और डिहार की जन्ता यह जानना चाहती है कि आखिर ऐसा क्या खानन है कि आप कभी इधर रहते हैं कभी उधर रहते हैं यह तो सब लोग जानना चाहता है, सब लोग की इच्छा है, आखिर क्या ऐसा हो गया, कि आपको यह निंदने लेना पड़ा, दो हजार भीज का हम लोग चुनाओ जीत करके हैं, मात्र बैमानी के बाद 12,000 का डिफरेंस ठापुरे महांगर बंदन और NDA में, आप क्यों छोर क हैं, आपने यही बोला था ना कि हम इंदने इस इलिए छोर रहे हैं, क्योंकि हमारे पार्टी को तोरा जारा था है, हमारे गटायकों को प्रालोभन दिया जारा है, और अपने यह था था, मर जाएंगे, मिठ जाएंगे, तो आप कहते ही रहते हैं, हमेशा लगतारी लेकिन आपने तो ही कहा था कि भाई हम लोगों का एक ही लख्ष है ना परधान मंत्री बनना है ना किसी को मुख्ध मंत्री बनना है देश भर के विपक्षो को गोल बंद करके जो ताना शाह है उसको दुबारा नहीं आने देना है इसलिए आ पाए थे और आप जब गवर्ण मुख्ध मंत्री जी जब आप बहार आए तो आपने बोला कि आपका मन नहीं लग रहा था आपने बोला कि मन नहीं लग रहा था मन नहीं लगे तो हम लोग नाचने गाने के लिए थोड़ी है आपका मन लगाने के लिए हम तो आपका साधना तेने के लिए थे कि जो काम करके दिखाने काम किया आपने तो हजार दीज के चुनाओं में क्या था जूट मत बोलिएगा देखिए हम आप लोग से उमर में छोटे अपने बाप के पास से लाएगा जेल से पैसा लाएगा नौकली बाटेगा और संबावर क्या बोले थे और हमने उस समय चुनाओं के दौरान रोजगार पर विशेश तूट पर हमने बोला था हमने साइटिफिक अधियन किया रिक्पदे हैं इतनी इतनी हैं उसको हम लोग जो है भरने का काम करेंगे हमको तुक इस बात का नहीं है कि हम लोग विपक्ष में आगे हमको तो खुशी है कि उन सत्रा महिनों में जो देश में किसी सरकार ने नहीं किया उसको हमारी मागण बंदन सरकार ने काम करेंगे आना आप के साथ आना चाहते थे इबात हम आपको कहे भी थे कि हम तो नहीं आना चाहते हैं मुक्ष मत्री जी लेकि देश भर के सभी नेताओं का दबाव है कि भाई एक बार दो हजार चौबीस के चुनाओं में हम लोग एक जुट हो जाएं और एक जुट हो करके मोधी ज विजय जी है आप भी सामने हैं, हम कहते हैं, मुख्वाद दिजिय हम सरकार नहीं आएंगे, हम बाहर रहे करके आपको समथधत देंगे, और आपके सरकार को कोई खतरा नहीं होगा, आप चलाएं सरकार, निफिकर हो करके चलाएं, एक हम लोगों का भी लक्ष है, कि भाजपा को देश से भगाने का काम करें, उस सबप्रडाइक शक्तियों कि, जो भिशा धारा है, जो समाज में जएड बोने का काम करती है, उसको वम लोग भगाने का गाम करें, इसलिए हम लोग एक साथ आए थे, और तो कोई कारण नहीं था, अब हम को बताना हम नहीं चाहते हैं कि दशरत तो नहीं चाहते थे राम बनवाजा लेगे इनके कई जरूर चाहती थी कि राम जो है बनवाज चले जाए मुख्य मंत्री जी आप हमको बेटा कहे हैं हम चाहते हैं कि आप लंबी उमर रहिए और जो सिल्सिला आपने चलाया था उसको जरूर आगे चलाइए उसमें हमारा समध्थर रहेगा रोजगार बाटिये नौकली बाटिये जो घंधी मैदन से आपने ऐलान किया था लेकिन के कई को भी पहचानी कौन-कौन के कई बैठा हुआ है आपके पाद समराज च्वासरी ची पगड़ी पहनते हैं फालतू है करना पहनते हैं उतार दे का बात करते हैं इसाब करो फिर्म का सुटिंग चल रहा है मोदे अब बांध ये पगड़ी चलो हाँ मैदान में अब खोलिये गाँ अरे हमको गलत बात रहे हैं छुन लो याँ नबी जी सुनिये ना पठ दिनमान मिल जाए बहुट खिर्पा होगी आफ आःगे काम देगा बाठी ना बढ़त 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 बोल दिए तो उपाज़े आप्छा अधिये अपकर आप को बनाए रखें हमें विश्वास है कि हमारे एक और चाचा विजिदर जी बैठे है यहाँ हमको जरूर लगता कि इन्होंने जरूर सला दियोगी सब्राठ चौदरी जी को पगड़ी उतार लो हम दिये की नहीं दिये आप तो हमको सला देते हैं हमको पता है आप निके मन में भी पीरा है कोई सला और एक स्टैंड भी लेना चाहिए कि कोई गलत ने ना हो इससे नेता का ही नुकसान होता इससे नेता का ही नुकसान होगा तो इस बात की तो हमको चिंता रहेगी अभी सब्राठ चौदरी जी क्या-क्या बोलते थे उस पर हम नहीं जाना चाहेंगे लेकिन हम यहां नहीं बताना चाहते हूं आपके भी दिल में है आपके भी कान में है आप लोगों के भी होश में है अब पूरा बिहार बच्चा बच्चा से पूछ लिजे कि क्या होने जाएगा